Maharashtra में जो आठ सीटों में इस वक्त वोटिंग हो रही है उसमें सबसे दिलचस्प वो तीन सीटें हैं, यवतमाल, हिंगोली और साथ ही साथ बुल्ढाना, क्योंकि यहां पर जो शिवसेना गुट के दोनों धड़े हैं और वहां पर दोनों के बीच टक्कर है। राजेश राजेश हमारे साथ है। राजेश, Maharashtra में ये तीन सीटों जो हैं, बुल्ढाना, यवतमाल, वासिम और साथ ही हिंगोली, यहां पर आपको कैसा लग रहा है माहौल, क्योंकि दोनों ही तरफ शिवसेना वर्सेस शिवसेना है।
बिल्कुल, देखिए शिवसेना दो फाड़ में हुई है, मतलब 2019 से लेकर 2024 के बीच में राजनीति में बहुत बदलाव हुआ है Maharashtra में। यही वजह है कि यहाँ नेता, कार्यकर्ता और जनता तीनों जो है फिलहाल कंफ्यूजन की स्थिति में है। लेकिन इन तीन सीटों की आपने बात की, उन तीन सीटों पर दोनों तरफ से शिवसेना के कैंडिडेट है। यही वजह है कि जनता जो है वो अपने पत्ते नहीं खोल रही है, वो हिंदुत्व की भी बात करती है, विकास की भी बात करती है इन सीटों पर। साथ ही जो सांसद पांच साल में वहां पर रहे हैं उनके कामकाज को भी कामकाज को भी आंकती है और उस बिना पर भी वोट देने की बात करती है। तो इन तीनों सीटों पर फाइट जो है, लड़ाई जो है, वो काफी दिलचस्प होने वाली है। मैं अमरावती में हूं अमित, और यहां की बात आपको बता दूं कि यहां पर अगर स्थानीय सांसद जो यहां पर नवनीत राणा हैं, उनके कामकाज को लेकर लोगों में बहुत बातें हैं। पांच सालों में या कहें कि पिछले दो सालों में जिस तरीके से वो एक राष्ट्रीय नेता के तौर पर उभरी उभरी हैं, उसको भी लेकर बड़ी बातें हैं कि यहां पर यहां पर उसका फायदा हुआ है या नहीं हुआ है, उसको लेकर लोगों में काफी चर्चा है। लेकिन जो स्थानीय नेता हैं, जो अलग अलग क्षेत्रों में, अलग अलग विधानसभाओं में नेता हैं, उनका भी इस इलाके में काफी आ, काफी पकड़ है।
जी
अगर हम बात कर लें प्रहार जनशक्ति की, तो अगर छह विधानसभा इस इलाके में है तो दो पर उनकी पकड़ है, तो उनका वो भी इफेक्ट करने वाले हैं, वो भी इस चुनाव को इफेक्ट करने वाले हैं जो छोटे छोटे नेता हैं आ, इस क्षेत्र में। और यही हाल Maharashtra के कमोबेश हर इलाके का है कि जो सांसद है उसके काम को आंक रहे हैं और जो राजनीतिक स्थिति बदली है पिछले पांच सालों में
बिल्कुल राजेश, हम आपके पास आगे लौटेंगे, लेकिन साथ ही जो तस्वीरों में आपको दिखाए जा रहे हैं कि किस तरह से बड़ी तादाद में लोग बाहर निकले हैं, वोटिंग के लिए पहुंचे हैं पोलिंग बूथ, और उम्मीद करते हैं कि आप भी अपने घर से बाहर निकलेंगे, वोट करेंगे।
उसको भी लोग आंक रहे हैं।